हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ अच्छे होंगे और खूब मन लगा पढ़ाई कर रहे होंगे। तो भाई एक कमेंट मेरे पास बहुत ज़्यादा आता है, मुझे देखने को मिलता है, वो ये ना कि मेरे पास तो पर्याप्त टाइम भी रहता है दीदी, लेकिन मैं क्या करूँ, मेरे पढ़ाई में मन नहीं लगता है। मैं इस पे ना ये सोची कि तुरंत मैं ये वीडियो बनाऊं, क्योंकि अभी जैसे मैंने ये कमेंट पढ़ा तो मेरे दिमाग में बहुत सारी चीज़ें आई कि इसका जवाब क्या हो सकता है कि समय रहते हुए भी आपका पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है। तो भाई एक चीज़ है, इसके दो चीज़ हो सकते हैं, इसका उपाय दो हो सकता है। या तो आप पढ़ाई करना छोड़ दीजिए, फॉर्म भरना छोड़ दीजिए, जब आपका मन नहीं लग रहा है तो फिर आप यही एक उपाय है, आपका जो मन करे वो करिए। दूसरा ये है कि मन अगर लगाना चाहते हैं रियली तो फिर इसके ऊपर आपको वर्क करना पड़ेगा। किसी का मन नहीं लगता पढ़ने में, जैसे मेरा भी था ना, आप कहेंगे कोई भी दुनिया का इंसान है उसको पढ़ने का मन नहीं करेगा, उसको लगाना पड़ता है। जैसे कहते हैं ना कि जीवन सही अपने आप नहीं होता है, जीवन को सही करना पड़ता है। समय होता नहीं है किसी के पास, समय निकालना पड़ता है। कोई भी काम अपने से नहीं होता है, उसको करना पड़ता है, सब कुछ करना पड़ता है। तो मजे लेना बंद करिए अभी जीवन में जो अभी ले रहे हैं आप, नहीं तो जिंदगी जानते हैं मजाक बना के आपका रख देगी आगे। अभी जो बहुत मजा आ रहा है ना टाइम पास करने में, सोने में, एकदम हकीकत बता रही हूँ, हो सकता है कि मेरे शब्द थोड़े से आपको खराब लगे, लेकिन मैं एक हकीकत बता रही हूँ। मेरे साथ भी एक टाइम था ऐसा, जैसे आप लोगों की जैसे थी, यही चीज था मेरे अंदर भी, नहीं समझती। तो अभी जो मजे आ रहे हैं ना, जीवन इतना थपेड़े मारेगा, इतना थपेड़े मारेगा कि फिर उठने लायक नहीं छोड़ता है। तो फिर हमें पछता पछतावा, रोना, अपमान, दू, दूसरों की गुलामी करना, ये सारे चीज, और छोटे मोटे काम करना, मजदूरी करना, लोगों के घर, मतलब कुछ भी कंडीशन हो सकती है। मैं आपको, मैंने एक दिन वीडियो में बताया था कि हमारे आने वाला समय एक सेकंड में बदल सकता है, अच्छे रूप में भी खराब रूप में। क्या हो सकता है कोई भी अपना भविष्य नहीं, कोई इंसान नहीं जानता है। लेकिन हमारा प्रयास ये होना चाहिए कि हम अपनी तरफ से सिक्योर रहें। क्यों लोग इंश्योरेंस करा लेते हैं? क्या ऐसा थोड़ी ना है, सब लोग जानते हैं कि मरना तो है ही, लेकिन फिर भी इंसान क्यों पहले करा लेता है, अपने आप को सिक्योर करता है। भाई अचानक से कुछ भी हो सकता है, कम से कम मेरे परिवार को या मेरे जाने के बाद किसी को तकलीफ ना हो। तो ये समझदार लोगों की बात होती है। आप आप लोगों की मैं बात करूँ कि ना कि अपने लिए एक इंश्योरेंस कर रहे हैं आप, अगर आप पढ़ाई करके या कुछ भी करके सफल हो के अपने आप को मजबूत बना लेते हैं ना, तो ये अपने लिए आप कर रहे हैं, किसी और के लिए नहीं, अपने परिवार के लिए कर रहे हैं। और मैं एक चीज बताऊं, ये जो मन नहीं लगता है उसके उसका एक उपाय तो मैं बताया, छोड़ दीजिए, या तो अगर मन लगाने का सोच रहे हैं तो आपको प्रयास करना पड़ेगा। अब थोड़ा सा सोचिए, क्या आप इतने कमजोर हैं कि आपको आपका मन ही अपने ऊपर नचा रहा है, अपने तरह से नचा रहा है? क्या इतने कमजोर है? भाई मैं तो नहीं कमजोर हूँ। अच्छा देखिए, बाकी चीजों में तो हम कमजोर महसूस नहीं करना कराना चाहते हैं, ना करना चाहते हैं किसी को। अभी कहीं लड़ाई झगड़े की बात है तो तन के खड़े हो जाते हैं लड़ने झगड़ने के लिए, और कोई जहाँ पे बात होती है तो वहां पे खड़े हो जाते हैं। लेकिन एक बात बता दूं, ये सबसे बुजदिली का काम है कि मेरा मन कंट्रोल में नहीं है और मन ही आपको नचा रहा है। तो ये तो सबसे कमजोरी दिखा रहा है कि भाई आप इतने कमजोर हैं कि मन आपको नचा दे रहा है। बात तो तब होती ना कि जब आप अपने मन को नचाते, आप अपने हिसाब से मन से कहते कि नहीं मुझे पढ़ना है, बिल्कुल भी ध्यान ध्यान भटकाने की मन की हिम्मत ही ना पड़ती। और आप लोग सोचेंगे कि मन की बात कहाँ से हो रही है, मन तो एक जड़ जड़ वस्तु है, एक वस्तु नहीं कहेंगे कि मन को तो हम देख नहीं सकते, एक आभास है, क्या है ये दीदी कैसी बातें करती हैं। ये होता है मन से कनेक्ट करना। आप दूसरों लो, दूसरे लोगों से अपने आप को कनेक्ट करके बैठे हुए हैं, अपने मन से कनेक्ट करके बैठिए तो मन आपका सब कुछ सुनेगा। दिमाग से भी अपने आप को कनेक्ट करके बैठिए, दिमाग सब कुछ सुनेगा। अब मैंने बोला ना कि सब कुछ आपके हाथ में, आपके अंदर ही सब कुछ है, अपने आप से कनेक्ट करिए, दूसरों से कनेक्ट करने की जरूरत नहीं है। जो आज दूसरों को समय दे रहे हैं, दूसरों से फोन पे घंटों लगे बात कर रहे हैं, बहुत मजा आ रहा है अभी तो अच्छा लग रहा है ना कि हाँ यार वो भी बहुत अच्छे से बात कर रहा है, हम भी कर रहे हैं, फ्रेंड है, हम लोग घूमने जा रहे हैं, टाइम बर्बाद कर रहे हैं, फॉर्म भरे हुए हैं, टेंशन है, लोगों से दस तरह के tips पूछते हैं, दस तरह की मोटिवेशनल वीडियोस देखते हैं, लेकिन करना तो हमको वही है क्योंकि हम मन के गुलाम हैं अपने। एक चीज और बता दें, जिसका मन कंट्रोल में नहीं रहता है ना, वो दूसरों को बड़ा कंट्रोल में रखने की कोशिश करता है। जरा माइंड करिएगा, आपका भी हो सकता है स्वभाव ऐसा ही हो, जैसे छोटे बच्चे होते हैं ना, या जो थोड़ा कमजोर होता है, और तो अपने तो कंट्रोल में है नहीं मन, लेकिन दूसरों को सोचता है ना कि नहीं उसको कंट्रोल में करके रखेंगे। छोटा बच्चा अगर जिद करे तो हम दो थप्पड़ लगा देते हैं, हम सोचते हैं कि नहीं नहीं इसको कंट्रोल करके नहीं तो बच्चा बिगड़ जाएगा। ठीक है, अपना क्या है, अपने तो आप बिगड़ के बैठे हुए हैं, तो अपने आप को कंट्रोल क्यों नहीं कर पा रहे, क्यों नहीं अपने आप को दो थप्पड़ लगा के मार पा रहे हैं। बहुत सारी चीजें होती हैं, देखिए करने से होता है। मैंने भी अपने आप को बहुत पनिशमेंट दिया था जब मेरा कुछ ऐसा होता था, जब मुझे लगता था ना कि अ, मैंने क्यों नहीं किया, जब मैंने सोचा था आज का मेरा टारगेट था ये पढ़ने का, तो मेरा छूट गया, तो मैंने क्यों नहीं किया। जैसे कि मैंने आपको बहुत सारे वीडियो में बताया है पहले की, जो लोग मुझसे नए जुड़े हैं वो भी सुन लें कि एक रात था ना कि मैं चिंता में नहीं सोई थी, दूसरे दिन मुझे स्कूल भी जाना था। आप जानते हैं रात भर भैया जानते दो ही चार घंटा सोइए, लेकिन सोना बड़ा जरूरी होता है, नहीं सोइए तो भाई मेरा तो बहुत हालत खराब हो जाता है अगर रात भर जगिए तो। क्योंकि शादी वगैरह में जैसे किसी के मैंने ज, मैं जगी हूँ तो दूसरे दिन मतलब मेरी आंख नहीं खुलती है, दो चार घंटा ही सोइए लेकिन सोइए। अब चिंता में सोचिए मैं रात भर नहीं सोई, दूसरे दिन मुझे स्कूल भी जाना था, मेरे लिए बड़ी बात थी। चिंता क्यों थी? क्योंकि मैंने तैयार किया था, जो मेरा टारगेट था मैंने तैयार किया था वो टॉपिक। फिर मेरा, मेरी आदत थी कि जब मैं सब कुछ करने के बाद जब मैं सोने जाती थी बिस्तर पे तो मोबाइल पे टेलीग्राम खोलती थी, वहां पे जो क्वेश्चन पड़े होते थे मैं हमेशा टिक मारती जाती थी अपने आकलन करने के लिए कि हाँ भाई मैंने कुछ किया कि नहीं, आ रहा है कि नहीं। तो संजोग से वही टॉपिक वहां पे उसी के क्वेश्चन पड़े हुए थे, मैंने किया, ऐसे लगा रही थी दो तीन क्वेश्चन एकदम पढ़ा हुआ, जस्ट पढ़ा हुआ मेरे दिमाग से निकला। मैंने सोचा कि भाई इतने पाँच छह घंटे से मैं उसी चीज को तैयार कर रही हूँ और क्वेश्चन करने पर मुझे हो नहीं रहा है तो मैं एग्जाम में क्या करूंगी। अब जानते हैं ये छोटी सी बात मेरे लिए उस समय नहीं थी, मैं ये चिंता आगे का भविष्य का चिंता कि ऐसे ही रहेगा तो फिर ये साल निकल जाएगा, फिर एग्जाम होगा और फिर मैं फेल हो जाऊंगी तो फिर क्या होगा। तो ये चीज करते करते ना फिर मैंने, अ, मेरी, मेरी पूरी रात निकल गई और फिर सुबह हो गई, मैं स्कूल चली गई। तो मुझे बहुत सीख मिली कि भैया उसी रात मैं उठी और फिर से मैंने उस टॉपिक को खोला और मैंने फिर से रिवीजन किया पूरा और इसी तरह से करते करते पूरी रात निकल गई। तो ये कह रहा है ना कि मन को कंट्रोल करना पड़ता है और अपने आप को पनिश देना पड़ता है। मुझे भी बड़ी नींद आ रही थी, मुझे भी ऐसा लग रहा था, लेकिन मैंने अपने को आपको पनिश दिया। मैं नहीं उठती थी, खाने पीने के लिए भूख लगी रहती थी, लेकिन मेरा रहता था कि भूख पेट में चूहा ऐसे ऐसे कूद रहा है, ऐसे ऐसे पेट हो रहा है भूख के मारे, लेकिन मेरा रहता था कि जब अगर मुझे तैयार करना है तो मैं इतना कर लूंगी तभी मैं उठूंगी। तो इस तरह से करके मैं आगे बढ़ी हूँ, अपनी सफलता हासिल की हूँ। बहुत सारे सारे लोग ऐसा ही करते हैं, अपने आप को पनिश देना बहुत ज़रूरी है, मन को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। मन नहीं कंट्रोल में है तो फिर आप क्या कर पाएंगे, तब तो जीवन में पढ़ाई नहीं, जीवन में हर क्षेत्र में आप असफल रहेंगे, क्योंकि मन ना बहुत ज़्यादा गलत काम हमसे करवा देता है। तो फिर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, कोई बात होगी तो कमेंट के माध्यम से बताइए।